आशा करता हूँ, आप सब बहुत अच्छे होंगे, मेरे नाम ऐसे धान तक नहीं होते ही, इस्टेडी IQPAP का बहुत सबागत है, यह जबर्दस लेच्चर है, देखिए इससे पहले मैंने आपको एक लेच्चर लिया था, न्यूट्रिशनल वैल्यू जादा है, तो वैक्सीन की एफिकेसी जादा होगी, लिच्चर में हम समझेंगे, थोड़ा लंबा लिच्चर होगा यह, हमारी रेपब्लिक देसे शिरू हो चुकी है, अगर आप न्यूट्रिशन को इग्नोर कर रहे हो, और आपको लगता है कि न्यूट्रिशन नहीं लेना है हमको, अब बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, पहली बातों यह समझो कि जो भी आप खा रहे हो, उसे पीछे content देख लो, यह जो companies है न, यह nutrition के नाम पर बहुत बेवगूव बनाती है, तो इसलिए कुछ भी आप खा रहे हो, उसके पीछे nutrition करो, contents देखो कि क्या है, क्योंकि दोस्तों यह सारी चीजे न, आपकी immunity को भयान तरीके से hamper करती है, you will be surprised to know, कि यह जो trans fats, ultra fats है न, यह processed foods जो होते इतने खतरनाक तरीके से आपको बिमार कर सकते हैं, कि आप जान नहीं सकते, एक बार क्या हुआ, मैं आपको अपना example देता हूँ, एक बार क्या हुआ, कि मैंने क्या किया था, अभी, कि मैंने सोचा कि बहु पर effect किया, कि मेरी पूरी body ही बेकार होगी, मैंने manchurian खा लिया, उसके बाद मैंने manchurian के साथ rice खा लिया, उसमें भी manchurian था, काफी ज़्याद मिर्चा था, मैं मिर्च वैसे 1% भी नहीं खाता हूँ, ज़रा सी भी नहीं खाता हूँ, मुझे बिल्कुल सही नहीं लगत है, आप limit में खाओ, आप बिल्कुल limit में खाओ, लेकिन हद से ज़्यादा खा रहे हो, तो it is very very harmful, तो अगर आप nutrition को ignore करते हो, तो दिक्कत है, natural immunity होती है, innate मतलब acquired immunity होती है, ठीक है ना, मतलब natural immunity को ही innate immunity कहते हैं, और एक होती है acquired या adaptive, natural मतलब आपको COVID-19 होए, कोई वाइरस ह को trigger कर दे, समझ के, यह मैंने कई बार बता भी चुका हूँ, और यह आपकी natural antibodies पे, sorry, neutralizing antibodies पे depend करती है, तो अब दोस्तो हम दोनों को ही जो nutrition है ना, इसको बिल्कुल भी ignore नहीं कर सकते, चुकि vaccine सिर्फ antigenic stimulus देती है, बाकी पूरे अगर all over again देखें कि immune system proper काम करें, तो उसक तरीके से body response करती है, वो आपके nutritional status में depend करता है, और यह individuals पे vary करती है, ठीक है, बहुत सारे facets है nutrition के, जो इस dietary response को stimulate करते हैं, ठीक है, अब मान लो कि diet जो है, वो deficient vital nutrients में, that is needed for a robust immune response, ठीक है, it may have elements that stoke high levels of inflammation in body, यानि कहने का मतलब यही है, कि अगर हम building blocks of immunity consume करे, vitamins consume करें, तो हमारा immune system लगातार बैतर होता जाता है, अब देखिए, क्या है कि अगर आपका immune system अच्छा होगा, तो इसका मतलब आपकी nutritional diet भी बढ़िया है, अगर आप हद से जादा बेमार पढ़ रहे हैं, इसका मतलब आपको diet, diet से आपकी पूरी health का connection आप खा क्या रहे हो, तो इसमें जो ultra processed food होते हैं जिसमें natural, बदलब जो trans facts होती है, processed sugar होती है, ये इतना जादा खतरनाक, इतने chemicals डाले जाते हैं, इतने सारे जो supplements हैं जो कहते हैं, खाने के मतलब alternative, जो कहते हैं कि हम बहुत pure हैं, वो भी pure नहीं, आप उनके content तो देखिए, वो ad में तो दिखा नह सकते advertisement जो आता है, वो तो अपने आपको ऐसे दिखाते हैं कि उनसे पवित्र कुछ ही ही नहीं, लेकिन जब आप पलट के, क्यूंकि content आपको compressor यह दिखाना, ठीक है, लेकिन जब आप पलट के देखोगे, content आपके हो चोल जाएंगे, कि है क्या, इसलिए हमेशा आप content देख के product खरीदू, यह बहुत जादा important है, तो अगर आपको अपना immune system बढ़िया रखना है, तो घर का ही बना हुआ खाओ, अच्छा खाओ, घर में भी ऐसा नहीं मैदा बनवा रहे हो, या तला हुआ जादा खा रहे हो, बढ़िया खाओ, कभी-कभी खाओ, no doubt, आप 2-3 हफते मे यह problem create करेगा, मैं आपको ultra facts के बारे में, processed foods के बारे में थोड़ा सा बता दे, हमारे जो bacteria होते हैं, जो useful bacteria होते हैं, ठीक है, जिनको, मतलब अब probiotic जब आप लेते हो, जैसे जो दही है, वो सबसे बहतरीं probiotic source है, आप सुबा दही ले लो, दही ले लो, आप वो बाहर से मीठ microbiome system है, मतलब जो हमारे bacteria है, जो trillions and trillions of numbers में, करोनो bacteria है, वो fiber पे depend करते हैं, जितना बढ़िया आप fiber लोगे, fiber rich foods खाओगे, उतना बढ़िया जो bacteria हो respond करेंगे, लेकिन अगर आप alcohol ले रहे हो, अगर आप tobacco ले रहे हो, अगर आप fats ले रहे हो, ठीक है, और processed food खा रहे हो, जो बाहर बनाते हैं, धेर सारे chemicals डालके, वो सब ले रहे हो, तो आपके ये जो bacteria, जने useful bacteria, ये respond ही नहीं करेंगे, इसका मतलब आपकी body, जब भी कोई बिमारी आगे, को virus attack करेंगे, properly respond करेंगी ही नहीं, तो यहाँ पे study ने बताया है, कि polio की vaccine हो गई, cholera, kirota virus की vaccine हो गई, अ जो है, they are very important minerals, देखे, the most important part of the diet is protein, ठीक है, but remember कि you have to take protein in less quantity, if you are suffering from, जैसे uric acid बढ़ा हुआ है, या कोई भी ऐसा जिसमे protein कितनी ज़्यादा जरूरत नहीं है, हमको लगबक 80-90 gram protein तो daily चाहिए, अगर आप workout तरहें, तो protein ब्लोक्स तो protein हो very important, next are zinc, selenium, vitamin E, यह सब बड़े important ह जो vaccine की efficacy को बढ़ाता है, और यह आपको natural immunity देता है, you don't have to actually depend on vaccines, you will be, देखो, virus क्या है, it actually depends on your body, कि how your body responds, so whenever a virus attacks, तो क्या होता है, कि आपकी body, अगर आपकी immunity बहुत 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 है, ठीक है, already naturally acquired, आपने बहुत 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 है, ठीक है, already naturally acquired, आपन जगा लेंगे आपके जो जितने भी antibodies है, ठीक है, दोडा दोडा के मारेंगे, लेकिन अगर on the other end आप बाहर का खा रहे हो, हद से ज़्यादा, according, pre-recording, तो it's very very, मैं क्या बता हो, तो जहर है, मैंने बता है, कंपनी जो है, को जहर जो है, वो बेच रही है, chocolates are very very important, आपको पत जो होता है, आप घर पे भी आराम से chocolate बना सकते हो, जादा कोई दिक्कत नहीं है, घर पे भी आप chocolate बना सकते हो, उसमें कुछ ही नहीं, cocoa powder ले आओ, और उसके बाद honey ले आओ, और उसको फिर बना लो, और फ्रीजर में रख दो, उसमें कुछ नहीं है जादा, ठीक है, वो बहुत सारी YouTube पे आप देखेंगे, रेसिपी तो पांच मेंट में बन जाती है, cocoa powder के health benefits गजाब है, लेकिन वो naturally मिलती नहीं न, अब बाहर की chocolates खाएंगे, तो ज़रा देख, पीछे content देख लो बेटा, तो ये चीज, तो कहने का मतलब ये है, कि यहाँ पे आपकी immunity जो है, व गर आपकी diet बढ़िया होगी, vitamin E हो गया, zinc हो गया, selenium हो गया, ये naturally acquired immunity मतलब आपको virus लगेगा ही न, भाई, पहले के जमाने में जो लोग थे, वो कहां इतने बिमार पड़ते थे, ज्योंकि वो घर का बना हुआ देशी गी खा रहा है, मक्कन का रहा है, सब कुछ बढ़िय it is very important to consume nutritious diet, जापान एक रिसर्च की थी, कि एक चुहे को उन्होंने casein दिया था, जो milk में, जूद में पाया जाता, protein, तो जिसको 5% दिया, उसकी immune system कम था, immune response कम था, जिसको 20% दिया, उसका immune response जादा था, in fact, DNA vaccine management में भी आपका nutritional status जो है न, वो बड़ा important है, ठीक है, और सेम चीज़ फ्रांस में हुई, फ्रांस में जब अभी placebo दिया गया, जूटा injection दिया गया, तो उसमें हुआ क्या, कि बूढे लोगों की antibodies जादा थी, और जो नए लोग थे, उनके में zinc और selenium की कमी थी, तो ये दिखाता है कि कितना जादे important है, अब देखिए, जब vaccine देगे, तो क्या हमको juice भी मिलेगा, क्या हमको nutritious diet भी बदाम पिस्ता, इसा कुछ नहीं होगा, ये बड़ा मुश्किल हो जाएगा, वरना तो लोग खाने ही पहुँच जाएगे, vaccine तो फिर, देखिए, अगर सरकार ये बोल दे, कि vaccine के साथ-साथ हम बढ़िया सी nutritious diet भी देगे, कड़ अब देखिए इसमें एक बड़ा catch है भारत में, भारत में लोग गरीब हैं, भारत में गरीबी रेकाय, 60-70% जहां गरीब है, वहाँ पर इंब ये expect नहीं कर सकते कि उनको nutritious diet मिलेगी, अभी by NFHS का survey आप देखिए न, उसमें पकायदा पूरा चाप्टर है, कि malnutrition भारत की कि इतनी जादा बड़ी problem है, तो malnutrition बहुत बड़ी problem है दोस्तों, और यहाँ पे सरकार को सुनिश्चित करना होता है, सरकार स्कीम चलाती है, बहुत सारी स्कीम चलाती है, जिससे वो nutritious diet देने का प्रयास करती है, बट वो भी काफी नहीं है, तो अगर आपको लगता है कि mass immunization program हो रहा है, और उसके साथ-साथ nutrition counseling भी मिलेगी, फिलाल ऐसा नहीं होगा, yes, injection के बाद, मतलब injection देने के बाद, हम बिलकुल observe कर सकते हैं, किसका response कैसा है, और कैसी इसकी nutritious diet है, अब दोस्तों, इसको हम बड़े पैमाने पे देखें, तो हम क्या कर सकते हैं, agriculture, जैसे भारत की ब सबसे important wheat है, और rice है, गेहूं और चावल, बनेगा ही बनेगा चाये, जो हो जाए, shift करो बेटा, सुबा ओट स्लो, या cereal स्लो, और हमको अपना dietary pattern change करना पड़ेगा, सरकार बिड़े पहने करेगा, सरकार ऐसी policies बनाए, जो दूसरे खानों को, या दूसरे cereal जो postic हैं, जिसमें nutrition बहुत जाता है, लेकिन उसको उगाया ही नहीं जाता है, क्योंकि commercially profitable ही नहीं है, profitable भी है, तो MSP खाली wheat and rice पे मिलता है, दूसरे राजजी भी उसको उगा रहे है, अरे कब तक उगाएंगे, अब हमको अपना dietary pattern बदलने की जरूरत है, तो सरकार अगर चाहती है, क्योंकि इ ऐसे program ही चला रही है, कि आप aware करो लोगों को, आप लोगों को बताओ, आप add निकालो, कि क्या क्या आपको खाना है, nutritious diet लो, अपने आप ही ये virus नहीं किसी को लगेगा, natural immunity जो है, it will fight off the microbial infection, और robust immune response हमारा develop होगा, fish हो गया, vegetables हो गया, fruits हो गया, अब बताइए आप क्या बहु पीजा बाहर जाने से पीजा बर्गर खाने से अच्छा सेव खरीद लो, ठीक है, 200 रुपे का आप पीजा बर्गर 200 रुपे में, दो किलो सेव आजाएंगे, वो खाओ, मजा भी आते, पापीता खाओ, ये सारी, ये nutritious diet लोग है ना, तो बढ़िया रहेगा, अब देखे, climate change पर आप आ गए है, climate change जो है, वो भी हमको impact कर रहा है, देखे, climate change एक ऐसी problem है ना, जो हमारे सामने है, और कोई इसके लिए कुछ कर नहीं रहा है, और ये और बड़ी problem है, कि कोई कुछ कर ही नहीं रहा है, देखे, कितना भी हम बोलने कि देश ठीक है, देश जो है, वो काफ इनिशेटिव जैसे भारत बहुत सारे इनिशेटिव चला रहा है, लेकिन दोस्तों, climate change को लेके लोगों को अवेर करने की जरूरत है, ध्यान दीजी का सरकार policies बनाती है, implement करती है, लेकिन proper implementation इंसान ही करते है, जो common man होता न, वही proper implementation करता है, तो एक proper awareness program climate change को भी लेके सरकार को चलाना चाहिए, टीवी पर आड़, सोशल मीडिया पर आड़, हर दगा आड़ दे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि climate change का जो impact है, that also needs to be considered, अगर हमको अपने future food system और nutrition अपने देश में, अगर हमको उसको consider करना है, तो हमको climate change को भी देखना पड़ेगा, अब आप एक स्टड़ी होती कोलंबे उनिवसिटी में, उसने यह बताया कि climate change का impact जो है, 2050 में बहुत ज़्यादा होगा, अब आप देखिए, कि nutrition quality of stable staples would decrease according to the study, यानि कि, जो हमारे staple foods है न, उनकी 2050 तक nutrition quality कम होती जाएगी, 49.6 million new zinc deficient person, बताईए, 5 करोड zinc deficient persons, अभी मैंने आपको बताया कि zinc और selenium बहुत important है, ठीक है, फिर से, फिर से, यह देखो, zinc और selenium बहुत important है, important minerals है, अगर आपको proper immune response चाहिए, natural immunity के लिए, लेकिन भारत में, 2050 तक 5 करोड zinc deficient persons, 4 करोड लगबग, protein deficient persons, उसके नीचे आप देखिए, यह 11 करोड बच्चे, 40 करोड औरते, iron deficient, औरतों को वैसे ही iron deficiency होती है, अनीमिया होता है, यह बड़े चौकाने वाले आकड़े हैं, अगर आप इसे study को गौर से देखें, तो इसका कुल मिला के मतलब यही है, कि हमारे immune system की 2050 तक dand भजने वाली है, याने कि भारत will be prone to diseases and viruses, more viruses will attack us, bacteria will attack us, and in order to curb that, we have to produce immunity, and immunity comes from these minerals, तो जब तक हम, जब तक सरकार कुछ नहीं करेगी, immunization program तो चलाई रही है, लेकिन nutrition program भी चलाए, तब तक कुछ होने वाला नहीं है, तो सबसे बड़ा challenge यही है, कि किस तरीके से हम affordable food sources, मैंने आपको क्या बता है, भारत में बड़ी problem यह है, कि भाई ठीक है, बादाम पिस्ता हर कोई नहीं खा सकता, तो हमको ऐसे खाना चाहिए, ऐसे food sources चाहिए, जो affordable हो, balanced diet चाहिए, जो psychologically और healthy benefits दे, मलब healthy हो, health के लिए बढ़िया हो, अब इसमें, यह diet जो है, should be plant-based, देखे, मैं personally, you have to be vegan, I am really sorry, आज पहली बार मैं बोल रहा हूँ, कि इंसानी शरीर, एक vegetarian शरीर है, और अगर आप चाहते हैं, देखे, शेर जो है, उनके दात, देखे, बहुत सारी चीज़े हैं, दोस्तों, कम तो कम 10-15 points में बता सकता हूँ, उनका digestive system इस तरीके का है, कि वो non-wage को अच्छे से digest कर सकता है, लेकिन हमारा ऐसा नहीं है, हमारा digestive system जो है, वो plant-based sources को अच्छे से digest कर सकता है, वरना दोस्तों, देखे, आयूर वेद में भी ये लिखा हुआ है, मैं बिलकुल आपको proper data के साथ बता रहा हूँ, कि आयूर वेद में भी इस तरीके के, उसमे बगाईदा लिस्ट दी हुए, कि किन खालों से आपको दूर रहना चाहिए, उसमें non-wage बहुत सबसे number one पे आता है, ठीक है, तो अगर आप कोशिश करिए, कि आप vegetarian diet पे shift हो जाए, और इसका reason ये भी है, कि आप जितने बड़े, अगर आप dietician से पूछेंगे, और जिनको थोड़ी सी knowledge है, वो हापको यही बोलेंगे, कि आप जितना ज़्यादा vegetarian consume करें, उतना ज़्यादा बेटर है, तो best यही है, कि plant based in nutrition is very very important, ये nutritionally appropriate भी है, और ecological sustainable, अक्सर लोग बोलते हैं, जब non-wage और veg में debate होती है, देखिए, वैसे मैं, ठीक है, अगर आप non-wage खारे हैं, तो उस पर भी कोई problem नहीं है, वो अप choice है, लोगों के अपने परी choice होती है, लेकिन अक्सर लोग बोलते हैं, कि आप plant को मार रहे हो, उसको भी दर्द होता है, ये बहुती एक, ये argument बिल्कुल गलत है, ठीक है, अगर आप scientifically जाएं, तो ये बिल्कुल गलत argument है, ठीक है, इस regenerate करेगा, प्लांट को आप मार नहीं रहे हो, उसको जड़ से नहीं खाड रहे हो, समझ रहे हो न, तो ये थोड़ा सा ध्यान भी देना चाहिए, बढ़ ठीक है, यहाँ पे हमको plant-based resources पे जाना है, और सबसे बढ़िया recommendation यहाँ पर जो author नहीं दिया है, ये जो ultra processed food है न, इन को regulate करो, अपने आप dietary pattern बदलेगा, तो I hope दोस्तों ये lecture आपको अच्छा लगा होगा, proper insights मिले होंगे, अच्छा ये मेरा telegram channel है, इसको आप जरूर जोइन करिएगा, भी 13,000 subscriber है, तेज़े सेदान तक नहीं होतरी, signing off.